हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Cook with Radha Bhavika में। आज हम लोग बनाने वाले हैं मसाला टिक्की। आज मेरा मन था कुछ चटपटा खाने का, तो मेरे घर में रखे थे बॉइल्ड आलू, तो हम इसे मैश कर लेंगे। इसमें डालेंगे रोस्टेड मसाला, हरी मिर्च और धनिया, नमक। अब हम इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। अब हम लेंगे पीनट, इसे साफ़ कर लेते हैं। अब हम इसे पीस लेंगे और पीसे हुए पीनट को अपने डो में ऐड कर देंगे। अब हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर, इसे मैश कर लेंगे। देन हमें अपने हाथों में ऑयल लगाना है और ये डो लेके टिक्की बनानी है। अब हमें अपने तवे में डालना है ऑयल। अब हम लोग अपनी टिक्की तवे में रख देंगे। अब इसे थोड़ी देर पकने देंगे। अब इसे पलट देंगे और अब हमारी टिक्की बनकर तैयार है। अब हम इसे अपनी प्लेट में रख देंगे। अब हम बनाएंगे पुदीने की चटनी। तो हमारी चटनी बन गई है। अब हम ले लेंगे अपनी हरी चटनी, मसाला आलू, नमकीन, इमली की चटनी, प्याज, दही, चाट मसाला और नमक। हमने डाल दिया अपना मसाला आलू। अब हम डालेंगे दही। अब हम डालेंगे इमली की चटनी। अब हम डालेंगे अपनी हरी चटनी। हम इसमें डालेंगे हल्की सी नमकीन और इसके ऊपर प्याज, चाट मसाला, नमक। अब इसके ऊपर हम रख देंगे अपनी टिक्की। टिक्की के ऊपर हम डालेंगे दही और गार्निश करने के लिए नमकीन, प्याज, धनिया और हल्का सा चाट मसाला डालेंगे। अब हमारी टेस्टी एंड डिलीशियस टिक्की तैयार है। इसे बनाइए, खाइए और एंजॉय करिए। बाय बाय। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।